बुद्वार को ईद उल्जोहा के मौके पर मतरा की शाही जामा मस्जित और व्रिंदावन के साथ साथ गोवर्धन की प्रमुख मस्जितों पर नमाज अदा कराई गई हिंदू मुस्लिम समाज के लोगों ने एक दूसरे से गले मिलकर ईद की बधाई दी और केरल में आई तराशदी में लोगों के लिए अमनो चैन की दुआ मागी इद को देखते हुए जिला प्रशासन भी खासा एलेट रहा और जगे जगे पुलिस बेरियर बना कर सुरक्षा के पुखता इंतिजामात किये गए इद के मौके पर मत्रा के जिलाकारी वरिष्ट पुलिस अधिक्षक मेर आरेबंधू आदी मौजूद रहे इद जोहा की नमाज अधा करने के साथ सबी को ये संदेश दिया गया कि देश में शांती बनी रहे और देश की उपर से जो बला है वो टल जाए जिस तरह से केरल में बाड़ा ही है अल्ला सबी को बचाए हम आपको बता दें कि बकरीद पर कुर्बानी के बाद आज भी एक परंपरा निभाई जाती है इसलाम में गरीब और मजलूमों का खास ध्यान रखने की परंपरा है इसी वज़े से बकरीद पर भी गरीबों का विशेश ध्यान रखा जाता है इस दिन कुर्बानी के बाद गोश्ट के तीन हिस्से किये जाते हैं इन तीनों हिस्सों में से एक हिस्सा खुद के लिए और शेश दो हिस्से समाज के गरीब और जरूरत मन लोगों को बाण दिया जाता है ऐसा करके मुस्लिम भाई इस बात का पेगाम देते हैं कि अपने दिल की करीबी चीज भी हम दूसरों की बहतरी के लिए अल्ला की राह में कुर्बान कर दें बकरीद को इसलाम में बहुत ही पवित्र त्योहार माना जाता है इसलाम में एक साल में दो तरह की इद मनाई जाती है एक इद जिसे मीठी इद कहा जाता है तो दूसरी बकरीद एक एद समाज में प्रेम की मिठास घोलने का संदेश देती है तो वहीं दूसरी एद अपने कर्तव के लिए जागरुक रहने का सबक भी सिखाती है एद उल जुहा या बकरीद का दिन फर्ज एक कुर्वान का दिन होता है बकरीद पर सक्षम मुसल्मान अल्ला की राह में बकरे या किसी अन्पशियों की कुर्वानी देते हैं एदुल अजहा को सुन्नत इबराहिम भी कहते हैं इसलाम के मताबिक अल्ला ने हजरत इबराहिम की परिच्छा लेने के उद्देश से अपनी सबसे प्रिये चीज कुर्वानी देने का हुकम दिया हजरत इबराहिम को लगा कि उन्हें सबसे प्रिये तो उनका बेटा ही है इसलिए उन्होंने अपने बेटी की ही बली देना स्वीकार किया हजरत इब्रहेम को लगा कि कुर्बानी देते समय उनकी भावनाएं आड़े आ सकती हैं इसलिए उन्होंने अपनी आँखों पर पट्टी बान ली थी जब अपना काम पूरा करने के बाद पट्टी हटाई तो उन्होंने अपने पुत्र को अपने सामने जिन्दा खड़ा हुआ पाया बेदी पर कटा हुआ दुमबा यानि सौधी में पाये जाने वाला भेड जैसा जानवर पड़ा हुआ था तभी से इस मौके पर कुर्बानी देने की प्रता है इस मौके पर जलात कारी सरवग राम मिश्रा ने कहा कि ईद का तियोहार मुस्लिम भाईयों का तियोहार है और ये तियोहार कुर्बानी का तियोहार है हम लोगों ने सभी प्रशास्ने के विवस्ता में सफाई की बिजली की और पानी की विवस्ता की है और अलग-अलग समय पर ग्रामिल छित्रों में नमाज अदा की जा रही है। अधकारी अपनी अपनी जूटी पर लगे हुए हैं। SSP बबलु कुमार ने सभी को ईद की बढ़ाई देते हुए कहा जहाँ जहाँ नमाज होनी थी वहाँ पुलिस के द्वारा सुरच्छा व्यवस्ता की गई है। भावना इस जन्पत के लिए प्रेशित करें। इतने वोलंडीर हैं। कदम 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 पूरते हैं। और सबकी सुखाद्र पून बातावरा देए हम तन्मन और धंदे लगे हुए। और पूरे-पूरे हर सुलाच से ये आज का द्वाय मनाया गया है। अपनी और अपनी राश्टे वेते हैं। अपनी और अपनी राश्टेव लगें। आज लिए रादेट शुखामनाय है। आई पूलाध लाते है। आज लेकाज़वारा देख करताओं। तो दर्मान प्रिश्य की है चन्मस्तली। सभी वर्ग जाद संपरदाएं मिलकर प्रेम स्वाहदर से मत्रा में मास्क करें मत्रा भगवान स्रीकिष्ण की नगरी है यहाँ पर सदेप से ही लोगों के चेहरों पर प्यारों प्रेम जनखता है नगरी है तो प्यारों प्रेम की नगरी ही भगवान स्रीकिष्ण का नाम है यहाँ एदो भी पाबली हो या हो ली हो सारे तोहर अबंचन से मना जाते हैं अमन मत्रा में हमेज़ा दानी मिलता है इस से बढ़िया और कोई बात होने सकती मैं इतके मौके पार सब को इतकी हार्दिक मुबारख बार देता है